जिला कानपूर का रहने बाला उमेश जब दो-तीन साका था तब ही पोलियो जैसे गंभीर बीमारी से पीरित हो गया था जब बड़ा हुआ तो घुटने पर हाथ रखकर चलने लगा और चलने में काफी तकलीफ होती थी जन में के तीन साल बाद पोलियो हो गया था इसके बाद मैं एक आईटियाई कोर्स कर रहा था मैं कानपूर गया वहाँ पे नारायन सेवा संस्थान का भागवाद प्रोग्राम चल ला था उसी में इनों का विकलांगों लोगों का कैंप लगा हुआ था नारायन सेवा संस्थान से अपना निशुक आपरेशन करवाने के दौरान उमेश ने घर पर ही मोबाईल की मरमत का काम शुरू किया 45 दिनों का मोबाईल रिपेरिंग सीखने के बाद मैंने वहाँ से पूरा कोर्स किया इसके बाद में मुझे वहाँ का सर्टिफिकर मिला मोबाईल रिपेरिंग का और टूल कीट बगारे भी मिले जो कि मैं घर लाया और अपना मोबाईल का काम चालू करके दो पैसे कमा रहा संस्थान युमेश को पैरों पर खड़ा करके उसकी जिन्दगी को रोजी रोटी की खुश्यां भी ब्रदान की मोबाल रिपेरिंग सिक्कर मैं दो पैसे कमाता हूँ और नारान सेवा संस्थान ने जो ये काम किया है मुझे अच्छा करके अपने पैरों पर खड़ा कर दिया है मैं उसके लिए उनको पोट पोट धनवात करता हूँ